नमस्कार दोस्तों मैं लखनवी वैक्स से बोल आपको ये मफलर बनाना चिखाऊंगी आप ये देख रहे हैं ये मफलर इसको बोलते हैं पोटेटो चिफ्स स्काफ ये लड़कियों को बहुत पसंद आता है कि मैंने अपनी 10 साल की बेटी के लिए बनाया है आप भी अपनी बेटी या किसी के लिए भी आप इसको बना के गिफ्ट भी कर सकते हैं और ये बहुत आसान है देखिए इसको मैंने 100 ग्राम उन का गोला होता है जिग जैग उन है और जाधा मोटा नहीं है दस नमबर से लाई है तूप लाई का ओन है और ये देखिए अभी पूरा नहीं हुआ है इसको और मुझे बनाना है जितना आपके जिसको जिसके लिए आप बनाएंगे उसके नाप का जो भी अउन लेंद्ध रखना चाहें और रख सकते हैं और मैंने ये देखिए इसमें मैंने वह भी लगा बहुत ही प्यारा लग रहा है इसका कलर भी बहुत प्यारा है और आपको बनाना सिखा दें और मैं आपको सिखाऊंगी इस कलर से बनाना तो चलिए सबसे पहले मैं आपको यह बता देती हूं कि मैंने कैसे किया है मैंने इसमें यह मैंने इसमें तीस फंदे डालें तीस फं बना लेती हैं उनके लिए बहुत ही सिंपल होगा क्योंकि जो उलन या साड़ी वाला जो बनते हैं उस सेप वही वही सेम चीज होती है कि कैसे हम को यहां से यह फ्रिल कैसे बनते हैं यह ऐसे क्योंकि हम एक सलाई पूरी बिनते उसके बाद सिदे छे पिर आठ यह नौ यह दस यहां तक आते फिट में च। छोड़ देते हैं फिर हम फिर फूरी सलाई बिन लेते हैं इधर बढ़ता जाता है अब बीच में कम अगर इसको बहुत आसानी से बना सकते हैं अब देखिए मैं आपको बताती भी हूँ कैसे बनाना है मैंने यह दस नंबर की निडिल लिए है दस नंबर की मेरी सलाई है और यह यह उन देखिए इसको मैंने इसमें ऐसे किया मेरे फान निक देखिए मैं इसको फंदे कैसे डालती हूं ऐसे लिया म यह अब मुझे इसमें 30 फंदे करने तो मैं अपनी उली में जो यह डबल वाला है इसको मैंने इधर फसाया और इधर और इसको मैंने देखिए इसको मैंने ऐसे डाला और यह इसको ऐसे किया और यह बहुत ही सिंपल तरीका है पहले मम्मी लोग नानी लोग मेरी ऐसे करती थी पैर में फसाके एड़ी की बीच में फसाके बना देखिए लेकिन आप इसको ऐसे असानी से बना सकते हैं बैठे बैठे देखिए खड़े होकर भी आप जैसा भी चाहें देखिए फंदे डल रहे हैं तो हमने तीन तीन छेट नौ दस ग्यारा वारा तेरा चौदा पंद्रा 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 21, 22, 00, 22, 25, 30, 30, टो मैंने इसमें 30 यच इसमें दालने हैं अब हमको क्या करना है दूसरी सलाही अब हमको और इसमें इसमें यह ध्यानीना है कि हम सारा उल्टे उल्टे में बनाएंगे सब्सक्राइब अब सारा पाम किनारे आप गाट गाट की हो जाएगी हमको गाट गाट की नहीं बनानी हमको इसको इसमें देनी है देखिए इसमें चैन देनी है तो हमको बहुत ही सिंपल तरीका है कि हम पहला फंदा सलाई में उतारेंगे पहला फंदा हम सलाई में उतारेंगे फिर उस उन को आगे कर लेंगे उद्ध पीछे से लाके और यह देखें अब मुझे इसको बिनना है तो हम इसको पूरा बिन लेंगे फटा-फट कि दोस्तों यह बहुत ही सरल तरीका है कि यह कोई भी बना सकता है अगर आपने बनाना सीख रही है तो बहुत ही सिंपल है यह देखिए यह मैं अपनी बेटी के बड़े के लिए बना रही हूं बच्चियों को तो आजकल बहुत पसंद होता है नया जो है नया लुक में पहनना आप कुछ नया बना के अपने बच्चों को खुश कर सकती है देखिए यह हमारा थर्टी फंदा हो गया है अब हमको क्या करना है मैंने एक सलाई बना लिए अब हमको यहीं से सुरू करते हैं अगर आप चाहें तो एक और बना सकती हैं लेकिन देखिए अब हम इसमें क्या करेंगे अब फिर से पहला फंदा उतारा आगे किया फिर हम इसमें सबसे पहले छे बिनेंगे देखिए हमने छे बिना फिर हम इसको पीछे करके फिर इसको तुरंट टर्म कर लेंगे इसको मोड़के फिर से हम इसको छे फंदे को द बारह फिर से बिनेंगे पहला फंदा उतार के आगे और जे बिनेते आब की बार शे और उसी में तीन और तो अब क्या हो जाएंगे छे तीन हो गया नौ अब हम नाइन फंदे फिर से फिर लेंगे 9 फंदों को हमको फिर से भिना है अग़ देखिए 6 था फिर 9 हो गया फिर से हमको उसको मोणना है अब फिर हम पीछे फिर उल्टा बिणेंगे पहले 6 था फिर 9 था और अब फिर से पहला फंदा हमको पहला फंदा हमने उतारा उनको आगे किया और ये 6 ये फिर 3 थे तो 9 थे और अब की बार हम क्या करेंगे कि तीन इसमें और तीन हमको और बिन लेना है तो हमारा हो गया 12 एक देखिए हमने 9 भी ना 10 11 एंद 12 तो बारा फंदे हमको फिर से फिर टर्न की हमने सलाई को और ये फिर से कि इसको इधर से भी 12 बिन लेंगे हम जो भी ने थे हमने और ये देखिए अब इसके बाद हमने फिर पहला फंदा ध्यान रखेंगे अगर से बिनना है तो पहले फंदे को उतारेंगे और उनको पीछे की तरफ से आगे लेंगे अब हमारा हो गया है बारा फंदों तक हमने बिन लिया है अब बीच में छे फंदे बसते अगर हम 12 इधर 12 इधर चार तीन देखिए छे फिर 9 फिर 12 और फिर पूरी पूरी शलाई ले जाएंगे अब हमको उसकोने तक फिर से ले जाना है जो मैंने इधर किया है यही प्रोसीजर हमको उधर भी करना है देखिए कि यहां तक मैंने बिन लिया है अब इसको हमको क्या करना है फिर से अमने फंदय को उतारा देखिए छे हो गया अब फिर हम टर्न करेंगे फिर इधर आएंगे यह देखिए पिर मैंने छे भी ना जो हमने उधर किया था सेम वही प्रोसीजर हमको इधर भी करना है छे हो गया अब देखिए हमने पहला फंदा उतार लिया है और इसको आगे किया अब फिर से हम नौ करेंगे हर बार तीन तीन एड़ करके बारा तक जाएंगे फिर भीच में छे हमको विन लेना यह देखिए नौ हो गया फिर हमने टर्न किया कि अब हम पूप हमने छे किया नौ किया फिर बारा करेंगे तो हमारे बीच में जो तीन फंदे होते हैं वह तीन इधर तीन इधर छे तो छे में बीच में जो देख रहे हैं आप यह हम छे फंदा हमारा बीच में बढ़ता जाएगा और यह किनारे किनारे ऐसे फ्रिल बनते जाएंगे और आपको हम पूरा अगर आप आपको यह पसंद आता है बनाते हैं इसको बनाना भी बहुत आसान है इसमें मैंने कटिंग करके लगाया है मैं इसका दूसरा वीडियो आपको बना के इसमें दालूंगी और आप देखिए और मेरे वीडियो अगर आपको यह अच्छा लगता है तो आप प्लीज प्लीज मेरे चैनल लखनवी वैक्स को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंड करके बताईए आपको यह कैसा लगा मेरा नाम साधना पांडे है और इसको श आएंगे तो अच्छा लगेगा ठंडियों में बैठके आप कुछ नो कुछ करते रहिए ना तो टाइम भी अच्छा जाता है दूप में बैठेंगे वाली बहुत अच्छा है अब मैं अपनी बेटी की फोटो भी इसके साथ शेयर करूंगी और आप देखिएगा मेरी बेटी के उपर कितना अच्छा लगता है यह मैंने यह उन से मैंने इसको नहीं बनाया है ताकि कुछ अलग लुक आए तो मैंने इस उन से ही बना दिया है इसको बनाना बहुत आसा आने मैं आपको दूसरे वीडियो में टूटोरियल पूरा कंप्लीट करके बनाऊंगी और आप बताईएगा यह वीडियो मेरा कैसा लगा थैंक यू नमस्कार दोस्तों बाबाई